सलाम मेरे अजीज़ listeners, welcome back to my channel. सबसे पहले तो मैं आप सबकी शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपने कीमती वक्त में से मेरे लिए भी कुछ वक्त निकाला। मेरे चैनल पर न्यू आने वालों को दिल की गहराइयों से मैं welcome करती हूँ। अगर आप चाहें तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं, so that you will be able to get the notifications of all of my upcoming videos. So let's start the episode 8 of the novel Is Dil Me Base Ho Tum by Anum Khan. ममा, मैं टूट गया हूँ, अब नहीं समेट सकता खुद को। एक एक लफ्ज़ की गहराई में कर्ब बेशुमार था। लरसते होंठ कपकपा कर रह गए थे। संभलना बहुत मुश्किल है, मैं बिखर गया हूँ, अंदर बाहर सब एक सा है। मैं कितना खूबसूरत समझता था ज़िंदगी को, मगर ज़िंदगी बहुत गंदी लगने लगी है। हर सांस महज तड़पाती है, मेरा दिल फट जाएगा। आज वो ज़ब्त खो बैठा था। किसी मासूम बच्चे की तरह माँ बाप के सामने दिल का गम बयान करता बिलक उठा। अली! साजिदा गिलानी मुंह खोले दम साधे रह गई। बेटे के लहजे वो बात ने गोया उन पर सकता तारी कर दिया था। उनके साकित हाथ अपने लरसते हाथ में लिया। क्यों मम्मा, मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ? वो पूछ रहा था। बेयकीन, गमज़दा, तकदीर के लिखे पर यकीन करके भी अपने नसीब का रोना, तकलीफ दे असलियत को कबूल करना बहुत कठिन था। वो क्या जवाब देती, खामोश रहीं। साजिदा गिलानी की हालत देखने लायक थी। Come on Ali, be brave, यूं हिम्मत ना हारो, आराम से मुझे सब बताओ, इस सब की क्या वजह है? हसन गिलानी ने ज़ब्त से काम लेते हुए उससे पूछा। मुस्तबशरा बड़ी दिक्कतों से इसने नाम लबों पर लाते हुए इंकशाफ किया, अपनी हालत ज़ार की वजह बताई। व्हाट? जो यकीनन इन दोनों के लिए नाकाबिले यकीन थी। मगर बेटा तुम तो। साजिदा गिलानी ने बात अधूरी छोड़ी कि नाम लेने के बाद बेटे की भीगी आंखें उलझन पैदा कर गईं। मुस्तबशरा कैसे अली, तुम तो उससे मोहब्बत करते हो। हसन गिलानी भी हैरान थे। हाँ, पर वो मुझसे मोहब्बत नहीं करती थी। टूटी आवाज़ में उसने माँ बाप पर एक और नाकाबिल यकीन इंकशाफ किया। तुमने तो कहा था कि तुम दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते हो, फिर वो कैसे? वो रिश्ते की बात यकीनन तुमने उसकी रजामंदी के बगैर नहीं की होगी। साजिदा गिलानी शॉक्ड थी, हैरान नज़रों से उसे देखा। नहीं मम्मा, वो मुझसे मोहब्बत नहीं करती थी, बहुत खुदगर्ज थी वो। उसने मेरे जज्बात के साथ मजाक किया, मेरी मोहब्बत की तौहीन की। वो कहती है इसे मोहब्बत पर यकीन नहीं है। उसने महज टाइम पास के लिए मुझे अपनी झूठी मोहब्बत का यकीन दिलाया, मुझे फरेब दिया।
मेरी आंखों से सारे ख्वाब नोच लिए, मेरी ज़िंदगी को बेमकसद बनाकर उसने अपनी राहें जुदा कर ली। पल पल जीना मुश्किल है मेरे लिए, अब सांस लेना मौत के दर्द से कम नहीं है। ये वो अली आयान हसन गिलानी तो बिल्कुल ना था जो कभी ज़िंदगी की हसीन रंगीनियों से दिल आबाद रखता, हंसता मुस्कुराता खुश रहता, जिसने कभी दुख दर्द देखा न तकलीफ़ व अज़ियत की बात की थी। मगर इस लम्हे वो कर्ब व अलम की तड़पती तस्वीर बना उन दोनों को भी लम्हे में गम से निढाल कर गया। कुछ भी बोलने की सलाहियत खोकर उसे दिलासा, तसल्ली या हमदर्दी के दो बोल बोलने से कासिर थे। मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ? मैंने अल्लाह से शिकवे किए, मोहब्बत से गिला किया, मुस्तबशरा से नफ़रत, शदीद नफ़रत करनी चाही, खुद को संभालना चाहा, मगर मैं क्या करूं? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। न दिल को करार मिला, न उसे भूल सका। उस जितनी नफ़रत करना चाहता हूँ वो और शिद्दत से याद आती है। दिल मोहब्बत का तकाज़ा निभा रहा है, इस संगदिल बेवफा से वफा करना चाहता है। लम्हा लम्हा अली बेबसी की दलदल में उतरे जा रहा था। साजिदा गिलानी ने मतूरम आंखों से शौहर को देखा जो इकलौते बेटे की बेबसी पर बेबस उसके गम में शरीक थे। मैं संभल नहीं पाया, हकीकत को कबूल करके यकीन नहीं आ रहा। मुझ में क्या कमी या मेरी मोहब्बत में खोट थी जो वो मेरे जज्बात की तज़हीक करती? क्या मेरी आंखों में उसने सिर्फ अपना अक्स नहीं देखा? मैंने उसे ज़िंदगी कहा और उसने मुझे ज़िंदा रहने के काबिल भी न छोड़ा। कैसे जीऊँगा मैं उसके बगैर? उसकी याद दिल को बेकरार करती है। मेरा दिमाग उसकी बेवफाई और फरेब को सोच कर फटने लगता है। मैं पागल हो जाऊंगा मम्मा, उसका ख्याल मुझे पागल कर देगा। वो हज़ियानी अंदाज में बोल रहा था। हर लफ्ज़ बेचैन था, हर तासुर में इज़्तिराब झलक रहा था। उसके जज्बात गोया चीख चीख कर फना हो रहे थे। मुस्तबशरा से आखिरी मुलाकात का असर लिए अभी तक तबाह हाल था। अपनी बेकरारी पर कराह कर रह गया। इस लम्हे अगर Mustabshara Jamal वहाँ होती तो यकीनन एक लम्हे के लिए सोचती ज़रूर, क्या उसका फ़ैसला दुरुस्त था? मोहब्बत को मोहब्बत के नाटक से ख़त्म करने की सोच दानिशमंदाना थी? क्या वाकई में उसके फ़ैसले और सोच ने अली आयान हसन गिलानी को मोहब्बत की राहों से वापस ले लिया था? क्या वो ये देखकर अब भी अपने फ़ैसले पर मुतमईन अपनी सोच के दुरुस्त होने का इजहार कर सकती कि उसके अमलो फ़ेल ने अली को वापसी की बजाय मोहब्बत की नहत से इस बुरी तरह पटका कि वो संभल न सका?
अली जैसा मोहब्बत में, इसके प्यार में जज्बाती, सच्चा, बेलौस शख्स किस अजियत से गुजर रहा था, इसका अंदाज़ा करने के बाद वो अपने फैसले की सदाकत का नगमा गाती? नहीं, हरगिज़ नहीं। उसने जिस मकसद के तहत भी फैसला किया था, अगर उससे हटकर इस वक्त वो अली को देख लेती तो यकीनन अपने किए पर पछताती। झूठी मोहब्बत, प्यार का नाटक, खाक सच्ची मोहब्बत को नफरत में बदल सकता है। मगर आह अफसोस, अपनी अपनी सोच, अपना अपना फैसला, अपने जज्बात और हर एक का अपना नज़रिया, जिसे अपने अपने अंदाज में रंग देकर भी बाज़ औक़ात सब कुछ सोच के बिल्कुल बरक्स होता है। Mustabshara Jamal का ये खेल बाजी उलट गया था। अली हकीकत व फसाने की उलझन में नहीं पड़ा, उसका दिल बर्बाद हुआ था। असल रोना तो उसका था। इतनी गहरी चोट खाने के बावजूद भी उसके कदम पीछे नहीं मुड़े थे, बल्कि अपनी जगह पर मजबूती से मुंजमिद थे। सदमे से निढाल भी लाख कोशिश, गिले शिकवे उसके दिल में अभी Mustabshara Jamal के ख़िलाफ़ नफ़रत का बीज ना बो सके। मम्मा, वो बहुत अच्छी थी, फिर उसने ऐसा क्यों किया? मैंने कितना उसे रोका पर वो नहीं रुकी। अपनी मोहब्बत की भीख मांगी मगर वो चली गई, मुझे खाली हाथ छोड़कर। मैं अंदर से मर गया हूँ मगर वो मेरी नस नस में अभी तक जिंदा है। मुझे मार कर वो खुद जिंदा है। अली आयान की आवाज़ तक भीगी हुई थी और वो दोनों इस लम्हे ऐसी कैफियत का शिकार थे कि चाह कर भी उसे हौसला नहीं दे पा रहे थे। तसल्ली के दो बोल उनके कपकपाते होंठों से अदा नहीं हुए। ये ज़िंदगी में उनकी सबसे बड़ी कमज़ोर घड़ी थी। बेटे की शिकस्ता हालत उनके सब्र का कड़ा इम्तिहान ले रही थी। साजिदा गिलानी ने आगे बढ़कर उसे साथ लगाया तो वो किसी मासूम बच्चे की तरह अपने दर्द पर ज़ब्त मारे रोने लगा। उन दोनों को अपने तमाम सवालात और बेटे के ज़ाहिरी रूप में बदलाव से मुतल्लिक तमाम वजूहात मिल चुकी थीं, तमाम जवाबात मिल चुके थे। हसन गिलानी ने उठकर उसके सर पर हाथ फेरा था, जबकि साजिदा गिलानी बेटे के साथ बराबर रो रही थी। Next scene. रात के तकरीबन 2:30 बज रहे थे जब वो बेड से उतरकर सोफे पर आकर बैठी थी। कमरा लाइट ऑन होने की वजह से रोशन था, मगर उसका दिमाग अंधेरे में डूबा हुआ था। करवट पर करवट बदलने से असाब शल होने को थे। अनजानी वहशत कमरे की खामोश फ़िज़ा में मुसलसल घुटन बढ़ा रही थी। आज मुसलसल तीसरी रात थी जब शदीद नींद और थकन के बावजूद भी वो इतनी देर तक जाग रही थी।
जाग क्या रही थी, इसे नींद ही नहीं आ रही थी। और यही बात उसे महव हैरत किए थी जो वो रात की 2:30 बजे सोफे पर बैठी सोचने पर मजबूर थी और नींद ना आने की वजह अखज़ करने की कोशिश में जहां बुरी तरह नाकाम हो रही थी, वहीं दिल में जड़ें फैलाती वहशत और उलझन उसे हैरान किए जा रही थी। एक दिन की ही ये बात होती तो वो यकीनन इसे फरामोश कर चुकी होती, मगर आज मुसलसल तीसरी रात और मुसलसल एक सी कैफियत वो नज़रअंदाज ना कर पाई। दिन के वक्त वो बिल्कुल ठीक और नॉर्मल सी रहती, मगर जैसे सोने लेटती तो नींद गोया खुली आंखों में महदूद सी होकर रह जाती, मगर वो अनजान थी, सोचने की कोशिश में वजह मालूम करने में नाकाम रही थी। एक एक लम्हा उसके एहसाब व ख़यालात पर भारी गुजर रहा था, लेकिन दरो दीवार में जब घड़ी ने 3 का हिंदसा अबूर किया तो Mustabshara Jamal मजबूरन फिर से जाकर लाइट ऑफ करती बेड पर लेटी थी। देर से सोने के बावजूद भी इसने दोनों दिन स्कूल से छुट्टी नहीं की थी कि आजकल स्कूल में काम भी बहुत ज़्यादा था और बच्चों को कोर्स भी कंप्लीट करवाना था, सो कल की छुट्टी का भी इसका कोई इरादा नहीं था। अल्लाह जी रहम। मुंह तकिए में देने से पहले वो इतना ही बोली, फिर उसके बाद अगले कुछ ही लम्हों में होशो हवास से गाफिल हो चुकी थी। Next scene. यार कसम से तुम सारी की सारी बहुत बेवफा दोस्तें हो। सलाम दुआ हाल अहवाल पूछने और बताने के बाद अदन अपने मखसूस लहजे में कदरे तंजिया बोली, क्यों क्या हुआ? माही ने हैरत का मुजाहिरा किया। कुछ बहुत ख़ास नहीं, बट यार बंदा 4 साल दोस्ती की खातिर ही सही शर्म कर लेता है। यूनिवर्सिटी ऑफ हुए महीने से ऊपर हो गया है, मगर तुम तीनों में से किसी एक ने जहमत ना की कि कॉल कर ले। आंखें फेर के यूं भूली जैसे 4 साल भी मजबूरन उकताहट में गुजारे हों। Very sad. वो खूब हिसाब लेने की मूड में थी। ऐसी बात नहीं है, और अगर हमने कॉल नहीं की तो तुमने भी तो नहीं की। जाने आज कैसे ख्याल आ गया तुमको। माही ने फौरन से इसे गिरफ्त में लेना चाहा। जैसे भी आया मगर आया तो है ना। तुम लोगों को तो तब तक ना आने वाला था जब तक मैं खुद राब्ता ना करती। कसम से यकीन नहीं आ रहा कि इतनी जल्दी भूल जाओगी तुम सब एक दूसरे को। वो हैरानगी जाहिर करने लगी, पर मैं वसूख से कह सकती हूँ हम चारों में से कोई किसी को नहीं भूला, बस वक्त और मसरूफियात बहाना बनाई जाती हैं। माही जवाबन बोली।
बिल्कुल, और एक बात तो तुम्हें बताई ही नहीं। अदन ने दोस्ताना गिले शिकवे साइड पर रखते हुए याद आने पर कहा, साथ ही मोबाइल दूसरे कान से लगाया। कौन सी बात? मुअत्तर की शादी हो गई है। अदन ने खुशगवार आवाज़ में हैरान कुन इंकशाफ किया। व्हाट? मुअत्तर की शादी कब हुई? माही मुत्तजिब हुई, चौंक कर पूछा। हाँ जी, मुअत्तर की शादी। अदन ने गोया उसे यकीन दिलाया। उसने हमें इनवाइट नहीं किया? इसलिए नहीं किया कि उसे इनवाइट करने का वक्त ही नहीं मिला, बल्कि यूं कहना ज़्यादा मुनासिब होगा कि इसे खुद के सोचने का भी वक्त नहीं मिला। अदन बता रही थी। मतलब? माही की समझ में कुछ न आया। मतलब ये कि यूनिवर्सिटी ऑफ होने के बाद जब वो घर पहुंची तो इसे मतला किया गया कि इसकी रुखसती है, क्योंकि शायान की दादी को सीरियस हार्ट अटैक हुआ था और उन्होंने होश में आते ही अपनी ख्वाहिश का इजहार किया कि वो अपनी ज़िंदगी में बल्कि आनन फानन अपने पोते का घर बसता देखना चाहती हैं, उनकी ख्वाहिश का एहतराम करना चाहती हैं। और दोनों तरफ 2 दिन में जितनी तैयारी हो सकती थी की गई और जब मुअत्तर होश में आते ही संभली तब तक शायान का नाम उसी के नाम के साथ जुड़ चुका था। उस दिन मैंने उससे फ़ोन पर बात की थी। हमें ना बताने और बुलाने पर वो शर्मिंदा भी थी, मगर आजकल वो अपने मिस्टर के साथ हनीमून मनाने गई हुई हैं। अदन ने खासी तफसील से उसे बताया। Wow, so interesting. Mahrosh जहन में मुअत्तर की शादी की तमाम ड्रामाई सूरत हाल लाकर लुत्फ़ अंदोज़ हुई तो खुशगवारियत से बोली, मुअत्तर खुश तो थी ना? फिर अदन से पूछने लगी। हाँ, बहुत ज़्यादा, उसने बताया। और दादी कैसी हैं अब उनकी? और शयान की दादी मुअत्तर को पोते की दुल्हन बनाने के बाद माशाअल्लाह अब बिल्कुल ठीक हैं। अच्छा, मैं भी तुम्हें एक बात बताऊं? माही मुअत्तर के लिए दिल से खुश और दुआ गो थी। अचानक की शादी पर इनवाइट ना करने पर ज़रा भी खफगी दिल में लाए बगैर इस्तफ़हामिया बोली, हाँ बताओ। मेरी भी इंगेजमेंट हो गई है। आहिस्तगी से उसके गोश गुजार किया। व्हाट? सुनते ही अदन चौंके बिना ना रह सकी। कब हुई? लाहौर वापस आने के एक हफ्ते बाद मुख्तसरन बताया। किससे? उसने बरजस्ता पूछा। मुराद मंसूर से। नाम बताते हुए वो मुस्कुराई। ये जनाब आपके कौन होते हैं? कुलसुम फुफ्फो के बेटे हैं, मुख्तसरन बताया। ओके, बट लव या अरेंज हुई है, वो इतनी जल्दी कैसे हो गई? तुमने कभी इस मुतल्लिक जिक्र भी नहीं किया था। अदन अपनी आदत से मजबूर एक एक बात पूछ रही थी। जिक्र इसलिए नहीं किया था कि जहन में ये बात थी ही नहीं, और मुकम्मल अरेंज होने के अलावा लव भी कह सकते हैं। वो मूड में सरशारी से बोली। मुराद के जिक्र के बाद होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई।
लव कैसे? जबकि वो हैरान हुई, साथ बात जारी रखी। तुमने कभी बताया नहीं कि तुम किसी से मोहब्बत करती हो? पहले नहीं करती थी, बट पेपर्स से पहले मुराद 2 दफ़ा यूनिवर्सिटी आए थे, तब ना मुझे महसूस हुआ ना उन्होंने एहसास दिलाया, सो तुम में से किसी को ना बताया। मगर लाहौर आने के बाद मैंने उनके लिए अपने दिल में मोहब्बत महसूस की और जब उन्होंने भी इकरार किया तो मैंने उनका हाथ थाम लिया। बस फिर हो गई इंगेजमेंट। महरोश ने तफसील से तमाम माजरा उसके गोश गुजार किया। वाओ ग्रेट। अदन मोअत्तर की अचानक शादी की खबर के बाद माही की इंगेजमेंट पर खुश हुई थी और मसरूफियत इतनी थी कि तुम में से किसी को कॉल ना कर सकी। महरोश ने जब ही वजह बताई। कोई बात नहीं यार, thanks. और आजकल तुम यकीन करो एक लम्हे की फरागत नहीं, रोज़ाना बाजार का चक्कर लगता है, शॉपिंग ख़त्म होने को नहीं आ रही, शादी में 1.5 माह बाकी है। व्हाट, 1.5 माह बाद तुम्हारी शादी है? अदन ने सुनते ही हैरत का मुजाहिरा किया। हाँ, पुप्पो की ख्वाहिश पर शादी जल्दी हो रही है। ओह नो, अदन ने मध्यम आवाज़ में रिएक्ट किया। महरोश ने उसकी आवाज़ में मायूसी की झलक महसूस की। क्यों, क्या हुआ? जब ही उसने उससे पूछा। मतलब अब तुम मेरी शादी पर नहीं आ सकती? कितनी खुशी थी कि तुम सब आओगी। अदन रोहानसी हो गई। तुम्हारी भी शादी हो रही है? हाँ जी, और अगले माह के एंड में हो रही है। उसका मूड ऑफ हो चुका था। ओफो, बट यार अदन, अब क्या हो सकता है? माही कुछ ख़ास कहने से कासिर थी, सो इतना ही बोली। अलबत्ता इसे भी अफसोस हुआ था कि वो नहीं जा सकेगी। कुछ भी नहीं, बस खुशी अधूरी रहेगी। मोअत्तर साहिबा शायान में बिजी होंगी, तुम अपने पिया के देश सुधारोगी और Mustabshara Jamal, उसकी तो हर बात ही निराली होती है। एक तो उसने नंबर चेंज कर लिया और दूसरा अभी तक तीनों में से किसी को भी फ़ोन नहीं किया। जाने किन चंबेलों में पड़ी है जो इतनी जहमत भी ना हुई कि अपना नया नंबर ही दे देती। यार यूं तो कोई नहीं करता। अदन ने खासी नाराज़गी का इजहार किया। मुस्तबशरा पर इसे इन दिनों बहुत ही ज़्यादा गुस्सा था, उन दोनों से भी कहीं ज़्यादा। हाँ, कम अज़ कम उसे नंबर तो देना चाहिए था। माही उसकी बात से मुत्तफ़िक थी। उससे राब्ता हो तो मैं पूछ लूँगी उससे, और अगर उसने तुम्हें कॉल की तो मुझे ज़रूर उसका कॉन्टैक्ट नंबर देना। हाँ ज़रूर, माही ने मुस्बत जवाब के साथ बात जारी रखी। फिर तुम शादी के बाद इस्लामाबाद ही रहोगी? नहीं, कराची ही जाएंगे, आमिर की सारी फैमिली वहीं है। और फिर अदन तमाम गिले शिकवों के बाद अब अपनी बातों की तरफ आ गई। महरोश को काफ़ी दिनों बाद उससे बात करके खुशगवारियत का एहसास हुआ।
Next scene. फलक। मुशारिब ने उसके पीछे आकर कोई चौथी मर्तबा उसे पुकारा था। क्या है? वो चाय का आखिरी सिप लेती उठ खड़ी हुई, साथ ही उसे देखा। यार, और कितना टाइम लोगी? अभी तक तुम्हारी तैयारी मुकम्मल नहीं हुई। तुम्हें बताया था कि आज मेरी ज़रूरी मीटिंग है। वो जल्दी में था, तेज़ी से बोला। हाँ, बस नाश्ता कर लिया है, कमरे में से पर्स वगैरह लेना है और जाने से पहले 2 मिनट के लिए मुस्तबशरा से बात करनी है फ़ोन पर। जबकि फलक ने खासे तहम्मुल से जवाब दिया, ये जानने के बावजूद कि मुशारिब को वाकई आज जल्दी जाना है। वो तो उसे कॉलेज ले जाने के लिए भी मुश्किल से राज़ी हुआ था। इस वक्त बात ज़रूरी है? मुशारिब ने तंग आकर उसे घूरा। हाँ ज़रूरी है, और प्लीज़ सिर्फ 2 मिनट, जब तक तुम गाड़ी स्टार्ट करो मैं मुस्तबशरा से बात करके आती हूँ। वो फ़ौरन कहते ही फ़ोन की तरफ लपकी। मुशारिब भी बाहर निकल गया। फलक ने रिसीवर उठाकर नंबर डायल किया। दूसरी ही बेल पर वहाँ से कॉल रिसीव कर ली गई। फलक ने छूटते ही बड़े आदाब से सलाम पेश किया। वालेकुम सलाम, आज सुबह सुबह कैसे याद कर लिया? वो अब महवे हैरत हुई, अलबत्ता खुशगवारी का मुजाहिरा किया। अभी पेपर के लिए निकलने वाली थी, सोचा जाने से कबल तुमसे बेस्ट विशेज़ ले लूँ। So sweet and wish you very best of luck. Mustabshara को उसकी यही अदाएं और ख़ुद से मोहब्बत अच्छी लगती थी, फ़ौरन उसे विश किया। Thank you so much. अच्छा, तैयारी कैसी है? पिछली बार से थोड़ी अच्छी है, वो बताने लगी। मुस्तबशरा मुस्कुराई। चलो अच्छा है, इत्मीनान से पेपर देना, इस मर्तबा रिजल्ट अच्छा आना चाहिए, ट्रीट मेरी तरफ से होगी। डन। मुस्तबशरा ने कहते हुए बात फाइनल की। डन? अच्छा मुस्तबशरा, मैं वापस आकर तुम्हें कॉल करूंगी। मुशारिब हॉर्न मारे जा रहा है, पहले ही देर हो गई है। फलक ने डन करते हुए फ़ौरन से कहा कि हॉर्न की मुसलसल आवाज़ उसे मुशारिब की जल्दबाजी याद दिला रही थी। ओके, मैं भी बस स्कूल के लिए निकलने वाली हूँ, वापस आकर बताना पेपर के मुतल्लिक। तब तक अल्लाह हाफिज़। मुस्तबशरा ने अलविदाई कलमात अदा किए। अल्लाह हाफिज़। फलक इजाज़त लेती रिसीवर रख कर सरत से पलटी के मुबादा मुशारिब बाजू चढ़ाए अंदर ना आ जाए, मगर इसे अपने कदम रोकने पड़े। सामने फहमीदा बेगम थीं। अल्लाह ताला तुम्हें हर इम्तिहान में कामयाब करे, वो दुआया कहती पढ़ पढ़ कर उस पर फूंक रही थीं। Thanks अम्मी, बट बाकी बाद में, अभी देर हो रही है, मुशारिब गाड़ी में मेरा इंतज़ार कर रहा है। माँ की मोहब्बत पर मशकूर और मसरूर वो बोली। अच्छा अच्छा जाओ, मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हैं। उन्होंने फलक की पेशानी पर बोसा देते हुए इजाज़त दी तो वो भागने के से अंदाज में कमरे में गई। पर्स और फाइल उठाई और उन्हीं कदमों पर वापसी पलटी। बाहर निकलकर लंबे लंबे कदम लिए फ्रंट डोर खोलकर गाड़ी में बैठने लगी।
तुम अगर एक मिनट भी मज़ीद लगाती तो मैं तुम्हें छोड़ कर जाने वाला था। उसके बैठते ही मुशारिब बोला था। क्यों? फलक जानबूझकर अनजान बनी। नहायत मासूमियत से पूछा, आंखों में शरारत थी महज उसे चिढ़ाने के लिए। वैसे भी मुशारिब की बात का असर वो कम ही लेती थी। बी सीरियस फलक, हर वक्त मजाक का नहीं होता। गाड़ी स्टार्ट करते हुए वो खासी संजीदगी से बोला, साथ ही उसे घूरा। अच्छा जी। मुशारिब के अंदाज पर फलक ने बमुश्किल हंसी रोकी। प्लीज़ फलक। वो आज कत्तन भी मजाक के मूड में नहीं था। ये तुम्हें आज इतना गुस्सा किस बात पर आ रहा है? वो भी आखिर उलझी। तुम्हारी गैर जिम्मेदारी और लापरवाही। रात को मैंने तुम्हें कहा था कि 8 बजे से पहले निकलेंगे, तुम तैयार रहना, मगर नहीं, ना तुम वक्त पर तैयार हुई ना मेरे काम की परवाह की। अब ये नम लहजे में मुशारिब ने कदरे उसे सख्त बात सुनाई तो वो फौरन से मुंह बना। प्लीज़ आज के दिन तो कोई लेक्चर ना दो, एक तो पेपर की टेंशन है और दूसरा ये। उकताहट आमेज़ लहजे में बोली, ये सब तुम्हारी बेहतरी के लिए है। उसने अपनी बात पर जोर दिया। गाड़ी मेन रोड पर फुल स्पीड से दौड़े जा रही थी। ओके, मान लिया। फलक ने फौरन हथियार डाले। अंदाज ऐसा था कि मुशारिब की संजीदगी रफा हुई, अलबत्ता वो बोला ना था। मुशारिब शाह। कोई सेकंड भर के लिए गाड़ी की फ़िज़ा में खामोशी रह गई जब दोबारा फलक ने उसे पुकारा था। कहो मेरे सुकून के दुश्मन। वो नॉर्मल हो चुका था। उसके मखसूस अंदाज में पुकारने पर अपने मखसूस अल्फाज दोहराता सामने देखने लगा। क्या वाकई तुम्हें मेरी फ़िक्र है? फलक ने संजीदगी से पूछा। मुशारिब ने सरसरी उसे गर्दन घुमा कर देखा, फिर नज़रें सामने मरकूज़ करते हुए कहने लगा, क्या मतलब? तुम सिर्फ हमारी दोस्ती की वजह से मुझे बेहतरीन देखना चाहते हो या मेरी लाइफ में वाकई में परफेक्ट चाहते हो? दिल की बात उसकी ज़बान पर थी। मैं तुम्हारी लाइफ परफेक्ट देखना चाहता हूँ, तुम्हें सबसे बेस्ट देखना चाहता हूँ। वो साफ दिल से बोला। क्यों? उसने दिलचस्पी से इस्तफसार किया। क्यों मतलब क्या? तुम मेरी दोस्त हो, मुझे अच्छी लगती हो। हैरानगी से सीधा सपाट सा जवाब दिया। अगर तुम्हारे कहने पर मैं परफेक्ट बन जाऊं तो तुम खुश होगे? फलक पुरशोक अंदाज में पूछने लगी। लहजा मगर सरसरी और नॉर्मल था ताकि उसे अभी शक ना हो। बहुत ज़्यादा। मुख्तसरन मगर भरपूर जवाब देता वो गाड़ी एक साइड पर रोकने लगा। फिर खुश हो जाओ, मैं बहुत जल्द तुम्हें बहुत ज़्यादा खुश करने की भरपूर कोशिश करूँगी। वो फाइल और पर्स उठाती नीचे उतरने से पहले एक अदा से बोली। मुशारिब ने मुस्कुराती निगाह से उसे देखा। तुम्हारी कोशिश की कामयाबी का मैं मुंतज़िर रहूँगा। साथ ही उसे सराहा। मैं तुम्हारा इंतज़ार रायगा नहीं जाने दूंगी। कुछ बहुत ख़ास महसूस करती वो बोली। 15-20 मिनट में उसका पेपर स्टार्ट होने वाला था।
ज़हनो दिल मुशारिब से बातों के बाद मुतमईन था। पेपर की कोई टेंशन बाकी ना रही थी अब। फलक, वो जाने लगी तो मुशारिब ने उसे पुकारा। सवालिया उसे देखा। Good luck. Thanks, मुस्कुराती आवाज़ में कहती वो कॉलेज गेट उबूर कर गई। मुशारिब शाह ने उसकी नज़रों से ओझल होते ही गाड़ी जन से आगे बढ़ा दी। Next scene. दिल का गुबार निकलने के बाद भी वो संभल नहीं सका था। हिज़्न मलाल की कैफियत अब भी उस पर तारी थी। दिमाग बोझल तो दिल मुसलसल बेकरार था। जिस्म भी पिछले एक हफ्ते से शदीद बुखार में तप रहा था। इस वक्त भी वो दवाओं के ज़ेरे असर सो रहा था। साजिदा बेगम उसके सराने फ़िक्रमंद से बैठी। डॉक्टर ने अली को स्ट्रेस से दूर रखने की हदायत की, मगर वो होश संभाल ही नहीं पा रहा था। दिल पर ज़रबकारी लगी थी। सदमे से निकलना उसके लिए कतन आसान नहीं था। साजिदा, तुम भी थोड़ा आराम कर लो जब तक अली सो रहा है। एक हफ्ते में तुम्हारी हालत इससे ज़्यादा ख़राब हो गई है। हसन गिलानी ने आहिस्तगी से उन्हें कहा था, जो धीरे धीरे अली के बालों में बड़े लाड से उंगलियां फेर रही थीं। मुझसे मेरे बेटे की बेबसी देखी नहीं जा रही हसन, देखें तो कितना कमज़ोर हो गया है अली, जबकि उन्हें अपनी बिल्कुल भी परवाह नहीं थी। अल्लाह सब बेहतर करेगा, बस तुम दुआ करो। जवाबन वो इतना ही कह सके। मेरा तो हर उज़्व दुआ बन गया है। मेरा बेटा कितनी तकलीफ से गुजर रहा है, फिर मैं कैसे पुरसुकून रहूं? कब मैंने उसे इस हालत में देखा था जो अब देखूं। कितना बेहाल हो गया है मेरा बच्चा। ज़ब्त के बावजूद कहते हुए वो रो दी थी। सब ठीक हो जाएगा, अभी इसका ज़ख्म ताज़ा है, असर ज़्यादा मुतासिर कर रहा है, मगर तुम तो ना रो। तुमने अली को समझाना है, उसका दर्द दूर करना है, उसे हौसला देना है। हसन गिलानी अपनी जगह अफसुर्दा, मगर उन्हें आहिस्तगी से समझा रहे थे। इकलौते बेटे की हालत बर्दाश्त करना दोनों के लिए बहुत सब्र आज़मा मरहला था। हाँ, मगर ये ठीक क्यों नहीं हो रहा? एक हफ्ते से कमरे में बंद, बुखार में निढाल पड़ा है। उनकी ममता तड़प रही थी। कुछ वक्त लगेगा, फिर ठीक हो जाएगा सब। डॉक्टर भी कह रहा था कि जहनी दबाव से निजात मिलने में कुछ वक्त दरकार होगा, फिर संभल जाएगा। और साजिदा, ज़रा हिम्मत से काम लो, उसके सामने रोना मत। मुझे डर लगता है हसन, वो खौफजदा सी थी। इसमें डरने की क्या बात है? हसन गिलानी ने आवाज़ अली के आराम और नींद की वजह से धीमी ही रखी हुई थी, कहीं ये खुद को रोग नहीं न लगा ले। कुछ नहीं होता, सब ठीक हो जाएगा। जवाबन वो इतना ही कह सके। कब होगा सब ठीक? एक लड़की के लिए क्या हालत बना ली है इसने, दुनिया इसी पर तो ख़त्म नहीं थी।
उन्होंने Mustabshara Jamal की ज़ात को बीच में घसीटा। आवाज़ लबो लहजे में उसके लिए खुद ब खुद तलखी का अंसर शामिल हो चुका था। हसन गिलानी अब के खामोश रहे। अगर मेरे बेटे को कुछ हुआ तो मैं इस लड़की को नहीं छोड़ूंगी। अभी भी अगर मुझे इसका एड्रेस मिल जाए तो मैं इसे अपने बेटे के सामने ला खड़ा करूँ। मेरे बस में हो तो मैं इसे इसके किए की बदतरीन सज़ा दूँ। बस दुआ करें कि अली ठीक हो जाए, वरना मेरी बद्दुआएं इस लड़की की ज़िंदगी में तबाही न ला दें। हसन गिलानी जानते थे कि वो महज मजबूरन किसी के लिए भी ऐसे कलमात अदा कर रही हैं, वरना कभी उन्होंने किसी के लिए एक लफ्ज़ भी गलत नहीं कहा था। अली में उनकी ज़िंदगी थी और वही ज़िंदगी अब इन्हें बद्दुआएं और इंतकामी कलमात ज़बान से अदा करने पर मजबूर कर रही थी। अली इंशाअल्लाह ठीक होगा, हमें अब किसी से कोई लेना देना नहीं है। उसकी ज़िंदगी से ठहरा हुआ ये लम्हा गुजर जाएगा और हमें अपनी मोहब्बत से उसकी ज़िंदगी का एहसास दिलाना है। हसन गिलानी पुरवसूक लहजे में उन्हें भी यकीन दिलाते अज़्म से बोले। उन्होंने आंसू साफ करते हुए अस्बात में सर हिलाया। चलो उठो, तुम भी थोड़ा आराम कर लो, अली के उठने के बाद आ जाना। शौहर के कहने पर वो खामोशी से उठने लगी। Next scene. Paper कैसा हुआ? शाम को Mustabshara Jamal ने खुद ही फलक को कॉल की थी। बहुत अच्छा, वो बता रही थी। आवाज़ में खुशी और इत्मीनान के तासुरात थे। आसान था या मुश्किल? मुश्किल, मगर बहुत आसान। सारे सवाल आते थे और मैंने किए भी सारे। वो मुस्कुरा मुस्कुरा कर बताई जा रही थी। तो इसका मतलब है उम्मीद अच्छे की रखनी चाहिए। हाँ जी बिल्कुल, और साथ में ट्रीट की तैयारी भी। अब तो ट्रीट पक्की समझो अपनी तरफ से। इस मर्तबा फलक शाह अपनी तरफ से सबके मुंह बंद करने का पक्का बंदोबस्त कर आई है। बल्कि यकीन करो, पेपर के बाद रीचेकिंग करते हुए मुझे यकीन ही नहीं आ रहा था कि ये सब मैंने लिखा है। ऐसे लग रहा था जैसे किसी टॉपर का पेपर हो। फलक का अंदाज बता रहा था कि इसे अभी तक खुद पर यकीन नहीं आ रहा था। वाओ ग्रेट, मुस्तबशरा ने इसे सराहा और बात जारी रखी। ऐसी तैयारी करके अगर पहले जाती तो ज़्यादा अच्छा होता। हाँ, बट किस्मत में अम्मी की सख्तियाँ और जिम्मेदारियाँ भी तो लिखी थीं। वो हंसी। रिजल्ट के बाद घर में रहने का इरादा है अब भी या आगे पढ़ोगी? मुस्तबशरा उसके साथ मुस्कुराते हुए पूछने लगी। पहले तो बिल्कुल इरादा नहीं था, ना दिल मान रहा था, मगर अब सोच रही हूँ इरादा बदल लूँ। वो पुरसोच अंदाज में बोली। क्यों? क्योंकि मुशारिब को पढ़ी लिखी लड़कियाँ अच्छी लगती हैं। मुस्तबशरा के इस्तिफ़सार पर वो बेइख्तियार कह गई। अलबत्ता इस बेइख्तियारी पर उसका दिल शाद था। तो तुम ये सब मुशारिब के लिए कर रही हो? मुस्तबशरा उसकी आवाज़ पर यकदम मुस्कुराई कि गोया बात उसकी पकड़ में आने वाली थी। वैसे भी मुशारिब और फलक एक साथ उसे परफेक्ट लगते थे।
फलक ने मुस्तबशरा की बात पर लब भींचे कि दिल की चोरी पकड़ी ना जाए। वो अभी किसी को भी इस मुतल्लिक बताने का इरादा नहीं रखती थी, हत्ता कि मुशारिब तक को वो अपने दिल की बात और बदलते जज्बात बता नहीं पा रही थी। बताओ ना। फलक की खामोशी पर उसे अपना कयास दुरुस्त होता दिखाई दिया। नहीं, हमारी दोस्ती के लिए, वो झट बोली, फिर इसे कुछ भी पूछने का मौका दिए बिना अपनी बात जारी रखी। एहसान का फ़ोन आता है? हाँ, हफ्ते में एक दो दफ़ा आ जाता है। अब आए तो उसे मेरी तरफ से पैगाम देना कि वहाँ जाकर अपनी छोटी बहन को भूल गए हो। याद है जब उसके जाने से पहले तुम आई थी तो इसने मेरी कितनी शिकायत लगाई थी कि मैं सिर्फ नाम की बहन हूँ, तो मेरा शिकवा भी उसे देना कि वो भी सिर्फ नाम का भाई है, एक कॉल तक नहीं की जाने के बाद। फलक ने भरपूर गिला किया। हाँ वाकई ये तो गलत बात है, उसका फ़ोन आए तो मैं खबर लूँगी उसकी। मुस्तबशरा ने उसे हक बजानिब समझा, फिर कुछ देर इधर उधर की बातें की, फिर फ़ोन रखकर कमरे में चली आई और हैरत अंगेज़ तौर पर कमरे में आते ही कमरे की मखसूस खामोश फ़िज़ा में उसका दम घुटना शुरू हो गया। अव्वल तो वो रुकी, फिर आगे बढ़कर खिड़की के पट खोलने लगी। लॉन का मंजर सामने था। वो खाली आंखों से सर ऊपर उठाकर आसमान की तरफ देखने लगी, जहां परिंदे अपनी उड़ान जारी रखे अपने ठिकानों की जानिब रवां दवां थे। परिंदों की उड़ान में छुपी जुस्तजू से मवासने पर इसने अपनी धड़कनों को बैठता महसूस किया और ये मवासना गैर इरादी तौर पर इससे हुआ था, मगर जब मवासना कर चुकी तो फ़ौरन से आंखें मीच कर खोलती अगले ही लम्हे वापस कमरे में आ गई। क्यों? लाशऊरी तौर पर क्यों? उसके जहन में सवाल बनकर उभरा। ये मेरे साथ आजकल क्या हो रहा है? वो खुद से हम कलाम हुई। क्यों हो रहा है मेरे साथ ऐसा? सवाल पर सवाल उठा। इसे अंदरूनी कैफियत में बदलाव अचानक से महसूस होने लगा। रात गए तक नींद का आंखों से दूर रहना, अनजानी वहशत, खामोशी से घुटन तो तकरीबन उसके लिए रोज़ रात का मामूल बन गया था, मगर आज शाम के ढलकने पर तकरीबन वो झुंझला उठी थी। क्या मुसीबत है? उकताहट अमीज़ लहजे में गोया खुद पर चिल्लाई। जहन में उठते सवाल खुद ब खुद सिरकते गए। वो लम्हा ज़ाया किए बिना कमरे से बाहर निकल आई। ज़ोहरा शाह लाउंज में बैठी थी, सो उन्हीं के पास चली आई। क्या हुआ, परेशान लग रही हो? मुस्तबशरा उनकी गोद में सर रखकर पाँव सोफे पर करती लेटी तो उन्होंने शफ़क़त से हाथ उसके बालों में फेर कर पूछा, पता नहीं अम्मा, कुछ समझ नहीं आ रही, दिल घबरा रहा है। अल्लाह खैर, तबीयत तो ठीक है तुम्हारी? वो फिक्रमंद हुई। कुछ देर पहले तक तो ठीक थी, मगर कमरे में जाते ही दिल तंग होने लगता है। रात को नींद भी बहुत देर से आती है। खासी देर तक तंग होने के बाद अब वो ज़हरा बेगम को बता रही थी। क्यों, आजकल तो तुम दोपहर में भी नहीं सोती? यही तो समझ नहीं आ रही, स्कूल का काम भी शाम तक ख़त्म कर लेती हूँ। आज भी अगर नींद ना आई तो स्लीपिंग पिल्स लूँगी। स्लीपिंग पिल्स लेने की ज़रूरत नहीं है, खामखा की आदत बन जाएगी। लेटने के बाद आयात और दुरूद वगैरह पढ़ा करो, पुरसुकून नींद आती है। ज़हरा शाह ने इसे मना करते हुए कहा तो वो असबात में सर हिलाने लगी। अब इन्हें क्या कहती कि पुरसुकून नींद तो दूर की बात, वो तो आजकल महज नींद के लिए भी तरसती है और करवट पे करवट बदलती है। तुम यहाँ लेटो, मैं खाने का बंदोबस्त करती हूँ, वो बोली तो मुस्तबशरा ने सर उनकी गोद से हटाया और ख़ुद उठकर बैठ गई। वो किचन की तरफ जाने लगी। मुस्तबशरा ने रिमोट उठाकर टीवी ऑन किया और चैनल सर्चिंग में महव हुई। नेक्स्ट सीन। फुप्पो कैसी हैं, कहाँ हैं? महरोश परीशे के साथ शादी की शॉपिंग के लिए मार्केट जाने के लिए बिल्कुल तैयार थी जब मुराद मंसूर की कॉल आ गई थी। वो परीशे से एक्सक्यूज़ करती इसे थोड़ी देर वेट करने का कहकर कमरे में चली आई और उसका हाल पूछने के बाद कुलसूम बेगम का पूछने लगी। ठीक है और कमरे में है, वैसे तुम्हें उनकी बड़ी फिक्र है। बताते हुए वो नॉर्मल लहजे में बोला, हाँ क्योंकि वो मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। माही सच्चाई से बोली। ओहो, वो मुस्कुराया। ये तो सभी जानते थे कि माही शुरू से ही कुलसूम फुप्पो से बहुत ज़्यादा अटैच थी। कोई शक? मुराद के मुस्कुराने पर उसने पूछा। हाँ, मेरी ऐसी मजाल कहाँ। अच्छा बताओ, मैं तुम्हें कैसा लगता हूँ? मुराद ने बहस के हथियार उठाने से गुरेज करते हुए सहूलत से पूछा। अच्छे। माही ने मुख्तसिर सा जवाब इश्क के समुंदर में भिगो कर दिया जिसकी ठंड को उसने वाज़िया महसूस किया। अच्छे। सिर्फ अच्छा? फिर दिलचस्प अंदाज अपनाया। सबसे अच्छे। महरोश ने एतराफ़ में सेकंड भी ना लगाया। और मुझसे मोहब्बत करती हो माही? मुतमईन से लबो लहजे में ठहरा हुआ एक और सवाल वो पूछने लगा। बहुत ज़्यादा। होंठों की जंबिश ने इन दो चाहत के लबरेज लफ्ज़ों की अदायगी की। कितनी ज़्यादा? संजीदगी से बरजस्ता पूछता वो गोया भवें सुकेड़ कर माही के अगले जवाब का इंतज़ार करने लगा। तौक़ुफ़ के बाद महरोश ने पुरसोच अंदाज अपनाया, खुद से भी ज़्यादा।
फिर मुतबस्सुम आवाज़ में कहा। अल्फाज मुबालगा आराई से पाक थे। मुराद की समातें मुतवक्का जवाब पाकर शांत सी थीं। मुराद, आपसे एक बात पूछूं? जब भी महरोश ने इस्तफसार किया। हाँ पूछो। आप ये बार बार क्यों पूछते हैं? क्या तुम्हें एतराज़ है? महरोश के सवाल पर वो हैरान हुआ। नहीं, मगर क्या आपको मेरा एतबार नहीं? नम लहजे में इस्तफसार करती वो मुराद को बहुत मासूम और नादान लगी थी, खुद से भी ज़्यादा। सो ठोस लहजे में इसे वसूख दिलाया। फिर क्यों पूछते हैं? महरोश ने अपना सवाल दोहराया। इसलिए कि तुम सिर्फ मेरी हो और मैं बार बार ये सुनना पसंद करूँगा कि तुम भी मुझे सिर्फ अपना समझती हो। मैं भी तुम्हारे लिए इतना ही अहम हूँ जितनी कि तुम मेरे लिए, जैसे जिस्म के लिए रूह। मैं हमारे रिश्ते की मिठास को महसूस करना चाहता हूँ, सांसों में उतारना चाहता हूँ। तुम्हारी हर बात को, तुम्हारी हर सांस को, हर लम्हे तुम्हारे दिल में बसना चाहता हूँ। वो नहायत जज्ब से लफ्ज़ लफ्ज़ अदा कर रहा था। मुराद के लफ्ज़ों का खूबसूरत जाल महरोश की समातों में चाशनी घोलने लगा। वो खुद को खुशकिस्मत तसव्वुर करती गोया हवा में रक्स करने लगी। मेरे दिल में आप बस चुके हैं मुराद, वो आहिस्तगी से कहती मुराद मंसूर के जज्बात और मोहब्बत को मोतबर कर गई। मान लिया और तुम्हारे इकरार से ज़िंदगी का मकसद पूरा हो गया। खुशदिली से मुस्कुराते हुए आखिर वो अजब लहजे और पुरसोच अंदाज में बोला। दूसरी तरफ माही कुछ कहने के लिए लब जुम्बिश में लाने ही वाली थी जब कमरे का दरवाज़ा खोलकर परीशे अंदर आई। माही ने फ़ौरन लब भींच लिए। आपी प्लीज़ बाकी बातें बाद में कर लेना, अभी चलें, इतनी ज़्यादा शॉपिंग करनी है और आज सिर्फ 2 घंटे ही होंगे हमारे पास। कितना वक्त आपकी बातों में निकल गया है। अब्बू का फरमान है कि शाम से पहले वापस आना है। परीशे उजलत में भी खासी तफसील से बोली। सॉरी। महरोश ने फ़ौरन परीशे से माजरत की कि वाकई बातों में काफ़ी वक्त निकल गया था। मोबाइल कान से हटा कर बोली, अच्छा जल्दी करें। परीशे बोली, ओके तुम बाहर जाओ, मैं 2 मिनट में आती हूँ। महरोश ने कहा तो वो वापस पलट गई। उसके जाते ही दोबारा से मोबाइल कान से लगाया। कौन था? मुराद ने उसके हेलो कहते ही पूछा। परीशे थी, अभी हम मार्केट जा रहे हैं, शाम से पहले वापस आना होता है, सो आपसे बाद में बात करूँगी, उसे बताया। ओके अल्लाह हाफिज़। मुराद ने अलविदाई अल्फाज कहे। अल्लाह हाफिज़। महरोश मोबाइल रख कर फ़ौरन से बाहर को लपकी। परीशे उसके इंतज़ार में थी। उसके आते ही जाने को तैयार हुई।
कई दिनों के चक्कर काटने के बाद 2 घंटे में जितनी मुमकिना शॉपिंग हो सकती थी उन्होंने की। परीशे ने अपने लिए फैंसी ड्रेसेस, सैंडल्स वगैरह लिए। माही ने ज्वेलरी वगैरह अपने लिए पसंद की, खरीदी और वापसी की राह ली। घर आकर दोनों ने फिर से तमाम चीज़ें, सूट्स वगैरह को तफसीली देखा। रेहाना खाला और उनकी बेटियां भी आई हुई थीं, सो काफ़ी देर तक कपड़ों, दीगर शॉपिंग और शादी से मुतल्लिक महफिल गुफ्तगू जारी रही। परीशे ने ज़बरदस्त सी चाय सबको पेश की। इतने में महरोश किसी काम से अपने कमरे में आई। पहली नज़र बेड की साइड टेबल पर पड़े मोबाइल पर गई जो इसी वक्त रोशन हुआ था। महरोश ने आगे बढ़कर मोबाइल उठाया तो स्क्रीन पर मुराद मंसूर का नाम अपनी पूरी शान के साथ जगमगा रहा था। वो कुछ हैरान हुई कि 4-5 घंटे पहले ही तो बात हुई थी और अब फिर से कॉल आ रही थी। अगले ही लम्हे सर झटक कर यस का बटन प्रेस किया और मोबाइल कान से लगाया। मैंने तुम्हें डिस्टर्ब तो नहीं किया? उसने छूटते ही पूछा। नहीं तो। शॉपिंग कैसी रही, थक गई होगी? आम से अंदाज में पूछने लगा। शॉपिंग ज़बरदस्त रही, अलबत्ता जो ज़रा सी थकावट थी वो अब उतर चुकी है। अभी परीशे के हाथ की बनी गर्मा गर्म चाय पीकर आ रही हूँ, कहते हुए शॉपिंग से मुतल्लिक तमाम तफसील उससे उसके पूछने पर उसको बताने लगी। अब मोबाइल पर ये हमारी आखिरी गुफ्तगू है। क्यों? बेसाख्ता वो पूछ गई। क्योंकि बाकी सारी बातें अब शादी के बाद करेंगे, वो बताने लगा। जैसे आपकी मर्जी। माही ने फ़ौरन कहा कि अब उसके अलावा वो क्या कहती, वरना दिल चाह तो नहीं रहा था। माही, मेरे पास तुम्हारे लिए एक सरप्राइज़ भी है, मुराद तौक़फ़ के बाद याद आने पर बोला। शायद शाम से पहले वाली गुफ्तगू के दौरान वाली सोच अब भी जहन में थी। कैसा सरप्राइज़? ऐसा सरप्राइज़ कि जिसके मिलते ही तुम सरप्राइज्ड हो जाओगी। मुराद के लहजे में बहुत कुछ ख़ास था। माही को जानने की जल्दी हुई। सरप्राइज़ इसे बहुत पसंद थे शुरू से। फिर जल्दी से बताएं। नहीं, अभी नहीं, ये सरप्राइज़ मैंने ख़ास शादी के दिन के लिए तुम्हें देना है। तुम्हें जानने के लिए थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। ठीक है, मैं इंतज़ार करूँगी, बहुत अच्छे की उम्मीद के साथ वो बोली। इंतज़ार के साथ मुझे भी याद रखना, वो शौक हुआ। मुराद की बात पर महरोश झींपी सो कुछ न बोली। अपना बहुत सा ख्याल रखना, अब शादी के बाद ही तफसीली बात होगी। इजाज़त से कबल मुराद ने प्यार भरी ताकीद की। आप भी अपना ख्याल रखना, वो उसी के अंदाज में बोली। माही, वेट, फ़ोन रखने से पहले मुझे तुमसे कुछ कहना है। क्या? वो हमतन गोश हुई। I love you so much. आहिस्तगी मगर चाहत से भरपूर आवाज़ में प्यार का रस रस उसके कान में घोलते हुए मुराद मंसूर ने राब्ता मुनक़ते कर दिया। महरोश के लबों पर अलबत्ता मुस्कुराहट थी। फ़ोन रख कर वो गुनगुनाती जागती आंखों में ढेरों सपने सजाए दरवाजे की जानिब बढ़ गई। Next scene. तुम ये सूप पी लो। साजिदा गिलानी ने सूप का प्याला उसके बेड की साइड टेबल पर रखते हुए कहा। मम्मा, दिल नहीं चाह रहा। अली ने लेटने से उठते हुए बेड क्राउन से टेक लगाई। ये क्या बात हुई? वो चौंकी, फिर इजाफे के साथ बोली, दिल नहीं चाह रहा तो भी ज़बरदस्ती पियो, तुम्हारी सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। लहजे में फ़िक्र, ममता भरा तहक्कुम भी था। वो फीकी हंसी मुस्कुराया। मेरी सेहत अब बिल्कुल ठीक है ममा। खाक ठीक है? 2 हफ्तों से कमरे में बंद हो, बेड पर ऐसे लेटे हो कि एक दफ़ा भी बाहर नहीं निकले। हमें भी तुम्हारी तरफ ही आना पड़ता है। वो कहने के साथ उसके कंप्यूटर टेबल की डस्टिंग करने लगी। आप ठीक कह रही हैं, वैसे भी मैं कुछ ज़्यादा ही सुस्त हो गया हूँ। ज़हनी थकावट के साथ बेड पर मुसलसल लेटने से जिस्मानी थकन भी बढ़ती जा रही है। मगर अब मैं क्या करूँ, फ़रार की कोई दूसरी राह भी तो नज़र नहीं आती। वो एकदम संजीदा हुआ। साजिदा गिलानी ने एक नज़र उसे देखा, फिर गोया ज़ब्त करती दूसरी जानिब मुतवज्जा हुई। उलझने फ़रार से नहीं सुलझाई जाती अली, ना आंखें बंद कर देने से मसले हल होते हैं। किताबें रैक पर रखते हुए वो कह रही थी, पर काश के आंखें बंद कर लेने से मसाइल का हल मिल जाता। जवाबन वो एक आस के साथ दिल में आह लेकर रह गया। ज़िंदगी जद्दोजहद का नाम है। मामूली धचका, धोखा, फरेब या कोई नाकामी सांसों की रवानी को हदूद में कैद नहीं कर सकती। ना रोने से दिल के दाग उजले होते हैं। माँ बाप भी औलाद की ज़िंदगी पर थोड़ा सा हक रखते हैं। किसी एक लड़की के अमल से तुम्हारा दिल ज़रूर दुखा है। हम तुम्हारी कैफियत का अंदाज़ा कर सकते हैं, मगर तुम्हारी बेबसी और ज़िंदगी से उचाट होने की बातों से हमारी रूह घायल होती है। साजिदा गिलानी अभी तक बेटे का रोना नहीं भूल सकी थी, सो वो बोली। अली के फसाने की यही हकीकत थी। माँ की बात पर वो शर्मिंदा सा हुआ। मैं जानता हूँ mama, and I am very sorry, मेरी वजह से आप परेशान हैं। वो बेड से उतरकर उनके करीब चला आया। उन्होंने पलट कर उसके गाल थपथपाए। हमारे लिए पहले जैसे ही हो जाओ अली। उन्होंने उम्मीद भरी नज़रों से उसे देखा। मुझे थोड़ा वक्त चाहिए, असबात में सर हिलाता वो बोला।
ज़रूर बेटा, वो होले से मुस्कुराई। अली आयान ने खुद को रिलैक्स फील किया। अच्छा चलें बाहर चलते हैं, खुली फिज़ा में। पहले जैसा बनना कम अज़ कम कमरे में मुमकिन नहीं है। उसने बात बदली। 2 माह होने वाले थे इसे Mustabshara Jamal की याद में ख्वार होते हुए, और पिछले कई हफ्तों से कमरे में कैद रहकर अफसोस के अलावा उसने नए सिरे से सोचा। बेशक दिल के साथ रौनमा हादसा नाकाबिले बर्दाश्त था, मगर बहुत सी सोचों में एक सोच ऐसी थी जिस पर अमल करने के लिए वो मजबूरन उठा, और वो सोच माँ बाप के सामने सदमे के असर से गमगीन रहने की थी। उसके साथ जो हुआ वो उम्र भर का रोग था, मगर अपनी वजह से माँ बाप को परेशान देखकर वो घर के माहौल और फ़िज़ा को टेंस नहीं करना चाहता था। अपनी सोगवारी में इन दोनों को नहीं तड़पा सकता था। सोच पर अमल का फैसला माँ बाप की मोहब्बतों का खराश था। हाँ ये बात तो है, आओ मेरे साथ, और मैं हसन से भी पूछ लूँ फ़ोन करके उन्होंने डॉक्टर से अपॉइंटमेंट ली है कि नहीं। वो अली के साथ बात करते हुए बाहर को निकली। किस लिए? वो नासमझी में पूछने लगा। तुम्हारा चेकअप करवाना है, उन्होंने मुख्तसरन बताया। ओ मम्मा रियली? मैं बिल्कुल ठीक हूँ अब। बुखार का असर मुकम्मल तौर पर ज़ाइल हो चुका है। सो कदरे मुअत्तजिब अंदाज अपना कर वो गोया उन्हें यकीन दिलाने लगा। हाँ पर मैं अपने इत्मीनान के लिए करवाना चाह रही हूँ, तुम्हें चुप रहकर अच्छे बच्चों की तरह जाना होगा। उन्होंने ममता भरा हुक्म सादिर किया। Okay as you wish. Ali ने मज़ीद जराह ना की और असबात में सर हिला दिया। Next scene. एक और बेसुकून नींद को तरसाती हुई रात इसे नामानूस सी वहशतों से खौफ दिलाती, सवालों में उलझाती गुजर गई थी। रात को अम्मा के मना करने के बावजूद भी उसने स्लीपिंग पिल्स ली थी, जिनका असर ये हुआ कि वो 2 बजे की बजाय 12 बजे तक सो गई थी। मगर 12 बजे से पहले आंखों की चुभन और मामूली बेसुकूनी किसी अजियत से कम ना थी। सुबह बिस्तर से उतरते हुए इसे उजलात थकावट से टूटे महसूस हुए थे। आसाब भी शल होते जा रहे थे। अंगड़ाई लेती हिम्मत करके बेड से नीचे उतरी और पाँव में स्लीपर पहने, फिर हाथ बढ़ाकर कैचर उठाया और बालों को उसमें कैद किया और वॉशरूम का रुख किया। जहन पर छाई सुस्ती और बुझे हुए चेहरे को फ्रेश करने के लिए शावर लेकर कुछ ही देर में बाहर निकली। स्कूल के लिए रात को सिलेक्ट किया हुआ सूट पहनकर आईने के सामने खड़ी हुई, बालों को सुलझाने लगी।
स्कूल के लिए मुकम्मल तैयारी के बाद नाश्ते के लिए बाहर निकली। पिछले एक महीने से वो तकरीबन रोज़ाना ही तीनों दोस्तों से बात करने का सोचती और फिर सोच कर ही रह जाती। अपनी ये सुस्ती और रोज़ाना की ढील ढाल भी इसके लिए हैरान कुन थी कि स्टडीज़ के दौरान जब कभी भी वो इस्लामाबाद से मुल्तान आती तो इन 2-3 दिनों में एक मर्तबा तो ज़रूर तीनों से बात करती, और अब इस्लामाबाद से वापस आए इसे 2 माह होने को थे और वो चाहने के बावजूद भी एक बार भी तीनों में से किसी एक से भी बात ना कर सकी। आजकल सुबह स्कूल जाती, शाम को अम्मा और बाबा जान के पास बैठती, एहसान का फ़ोन आता तो उससे बात वगैरह कर लेती, कभी मुशारिब मिलने आ जाता तो कभी फलक की कॉल उसे मसरूफ़ कर देती और एक अपनी आजमाइश लिए रोज़ाना उसके सामने आती, उसके सब्र का इम्तिहान लेती, उसे थका सी देती। ऐसे में वो महज अफसोस करती रह जाती। नाश्ते के बाद वो स्कूल के लिए निकली। ब्रेक तक की सारी क्लासें पूरी दिलजमी से ली। क्लास आवर्स में बच्चों को अच्छे तरीके से पढ़ाया। फिर लेक्चर ओवर हुए तो बच्चे ब्रेक की खुशी में ग्राउंड और कैंटीन की तरफ लपके, जबकि पर्स कंधे से लटकाए फाइल संभालती वो कॉरिडोर से गुजरती हुई स्टाफ रूम की तरफ बढ़ी तो स्टाफ रूम में कदम रखने से पहले बातों और मुबारकबाद का शोर समातों से टकराया। वो आहिस्तगी से अंदर दाखिल हुई। आओ मुस्ताबशरा, तुम भी मुंह मीठा करो। उसकी कुलीग मारिया ने इसे बताते हुए मिठाई का डब्बा उसके सामने किया। किसकी खुशी में और ये मुबारकबाद का शोर कैसा था? फाइल टेबल पर रखते हुए उसने मिठाई उठाकर मुंह में डालते हुए इस्तफसार किया। इरम की इंगेजमेंट की खुशी में, मारिया ने उसे बताया। इरम के चेहरे पर शर्मगी मुस्कुराहट बहुत गहरी थी। मुस्तबशरा उसकी जानिब मुड़ी। मुबारक हो तुम्हें इरम। Thank you, वो बोली। और जानती हो मुस्तबशरा, इरम और फ़हीम भाई की लव इंगेजमेंट है, दोनों एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते हैं। मारिया इसे इन्फॉर्म कर रही थी। ओह वाओ, that's great, फिर तो इरम तुम बहुत खुश होगी। मुस्तबशरा को जानकर अच्छा लगा। हाँ जी, बहुत ज़्यादा, इरम खनकते हुए लहजे में बोली। उसकी खुशी का साफ अंदाज़ा लगाया जा सकता था। मुस्तबशरा, तुम्हारी इंगेजमेंट हो चुकी है? मारिया ने बात बदल कर उससे पूछा। नहीं। चेयर संभालते हुए उसने नफ़ी में सर हिलाया। क्यों? I don't know, जब वक्त आएगा हो जाएगी। मुस्तबशरा ने मारिया की क्यों का सहूलत से जवाब दिया। अच्छा, तुमने कभी किसी से मोहब्बत की? इरम ने भी पुरइश्तियाक अंदाज में पूछा। नहीं। इरम के सवाल पर मुस्तबशरा अव्वल तो चौंकी, फिर मुख्तसरन कहा, क्यों? जिस पर फिर से मारिया की तरफ से क्यों की आवाज़ आई। कभी इस बारे में सोचा ही नहीं। कंधे उचका कर वजह बताई। मोहब्बत सोचकर तो नहीं की जाती। इरम उसकी बात तो अंदाज पर हैरानगी जाहिर करने लगी।
हाँ ये भी है, लेकिन मेरे साथ फ़िलहाल ये सानिहा नहीं हुआ। वो नॉर्मल बोली, मगर शायद वो अनजान थी, अपनी कैफियत से बेखबर थी। सानिहा मोहब्बत बताकर तो हरगिज़ भी नहीं होता। चलो मान लिया, मगर किसी को तो तुमसे मोहब्बत हुई होगी। इरम ने बात का रुख बदलते हुए नहायत पुरवसूक अंदाज में एक सरसराहट सी दौड़ी थी। आंखें ज़रा सी धुंधलाई थीं। 2 माह बाद एक चेहरा, हल्की सी झलक उसको दिखला गया था, मगर वो सर झटक कर मुकम्मल होश संभाल गई। हाँ तुमसे, इरम ने अपने सवाल पर जोर दिया। तुम इतने यकीन से कैसे कह सकती हो? क्योंकि तुम हो ही इतनी खूबसूरत कि कोई भी हुस्न पर और तुमसे मोहब्बत करने पर मजबूर हो सकता है। और तुम्हारी काली आंखें झील सा गहरापन लिए जब घंघोर पलकों को उठाती हैं तो यकीन जानो अजब तलस्सुम फैलता है। तुम्हारी आंखें बहुत पुरकशिश हैं, किसी को भी अपनी तरफ बाआसानी खींच सकती हैं। इरम बगौर उसे देखती मुबालगा आराई से पाक दिल की बात उससे कह रही थी और हकीकतन इसे मुस्तबशरा बहुत अच्छी लगती थी, खसूसन उसकी काली गहरी आंखें, जिसका जिक्र वो एक दो मर्तबा पहले भी उसके सामने कर चुकी थी। मगर आज Mustabshara Jamal की वही आंखें हैरत से फैली रह गईं। इरम का एक जुमला इसे बहुत जाना पहचाना लग रहा था। समातों के बहुत करीब कुछ वो पुरानी बाज़गश्त उसे सुनाई दे रही थी, बिल्कुल गैर मुतवक्के तौर पर गंग होती ज़बान के साथ, जैसे इसे दिमाग में हथौड़े पड़ते महसूस हुए थे। बहुत मानूस सी आवाज़ उसको सुनाई देने लगी थी, बहुत वाज़ेह तौर पर। तुम पर हर चीज़ सूट करती है मुस्तबशरा, ख़ास तौर पर तुम्हारी काली आंखें झील सा गहरापन लिए जब घंघोर पलकों को उठाती हैं तो मेरे दिल की धड़कनें बेतरतीब सी हो जाती हैं। ये बात, ये लहजा तो वो भूल गई थी, पर आज क्यों 2 माह बाद ये ताकुब कैसा था? इस लहजे से कबल इसने एक पल भी ऐसी कोई बात नहीं सोची थी। मोहब्बत व ज़िंदगी की बातें उसकी यादाश्त पीछे जाने लगी। तुम मेरी ज़िंदगी हो मुस्तबशरा। किसी का चाहत भरा सच्चाई से लबरेज़ अंदाज़ फिर से उसे सुनाई दिया। 2 माह बाद वो यकदम बिल्कुल गैर इरादी तौर पर पीछे गई थी। कहाँ खो गई हो? मारिया जो इसे हवास बाख्ता होता देख रही थी, उसकी आंखों के सामने हाथ हिलाने लगी। मुझे अब यकीन हो गया है कि कोई ऐसा ज़रूर है जिसकी वजह से तुम यूं गुमसुम हुई हो। कौन है वो? तुमने हमें बताया ही नहीं। जबकि इरम ने खुद ही अपने कयास पर उसकी पुरसोच ताज्जुब ज़दा हालत को देखकर यकीन की मोहर लगाकर दोस्ताना अंदाज में कहा था, वो कोई नहीं है। मुस्तबशरा ने फ़ौरन नफ़ी में सर हिलाकर होश संभालने चाहे। कोई तो होगा जिसने कभी न कभी तुमसे अपने दिल की बात की होगी। इरम कहने और सुनने के लिए बज़िद तवील बहस के मूड में थी। मुस्तबशरा का जहन चकराने लगा। अली आयान हसन गेलानी, रवानी में उसका नाम दिल में लेती वो बिलाखिर इतने अरसे बाद उसे याद कर गई। इरम और मारिया गौर से उसे देख रही थीं। उसके चेहरे के बदलते रंग और तासुरात पर एक दूसरे को सवालिया नज़रों से देख रही थीं। तुम मेरे लिए इतनी अहम हो जितनी जिस्म के लिए रूह। फिर एक और चाहत का रस घोलता जुमला सरगोशी की सूरत में इसे सुनाई दे रहा था। अली की आवाज़ मुसलसल इसे सुनने में आ रही थी और संभलने के बावजूद ये बात उसके लिए नहायत अजीब व गरीब थी। बताओ ना मुस्तबशरा, मारिया बोली। ऐसा कोई नहीं है। वो एकदम संभल कर कहती चेयर से उठी, फिर इन्हें बोलने का मौका दिए बिना मज़ीद बोली, तुम दोनों बातें करो, मेरी क्लास है, मैं बाद में मिलते हैं। फिर फ़ौरन से स्टाफ रूम से बाहर निकल आई। अजब होती कैफियत, मुंतशिर धड़कनों और उथल पुथल सांसों के साथ उसके कदम क्लास की बजाय स्कूल के सुनसान गोशे की तरफ बढ़ रहे थे। इरम और मारिया की बातें बिल्कुल गैर इरादी तौर पर इसे उस शख्स की याद दिला गई थीं जिसने कभी इससे अपने दिल की बात की थी। मुस्तबशरा को टूट कर चाहा था, अपनी ज़िंदगी कहा था, उसके बिना मरने की बात की थी, जिसे वो एक वादे के लिए ठुकरा आई थी। 2 माह पहले वो इस शख्स को एक वादे की खातिर नारसाई की अजियत नाक दलदल में धकेल आई थी, जिसे उसने याद ना करने की कसम खाई थी, जिसे वो मुकम्मल तौर पर भूल गई थी। मगर आज वो भूल भूल क्यों न रही? क्यों अचानक वो उसके तसव्वुर में जाग उठा था? बहुत से सवाल उसके जहन में गर्दिश करने लगे। स्कूल की मुलाज़मा के तवस्सुत से इसने क्लास ना लेने का पैगाम भेजा। उसकी जगह दूसरी टीचर क्लास लेने चली गई थीं। एक कोने में लगे बेंच पर बैठकर वो मुसलसल सर झटकने लगी, लेकिन सोचों में गोया अली की यादों का आसेब घुस आया था जो वो उलझने लगी। लाशऊरी तौर पर अली की कही एक एक बात, उसका अंदाज़ उसे याद आने लगा। इसके अंदर वहशत सी फैलने लगी, चेहरे के तासुरात भी बदलने लगे। मैं क्यों सोच रही हूँ अली को? वो महवे हैरत खुद से पूछ रही थी, मगर बेकार। इस लम्हे कोई जवाब उसे मौसूल न हुआ। अलबत्ता जहन में ख़यालात का तसलसल जारी था। अली का हंसना, मुस्कुराना सब उसे याद आ रहा था। उसकी दीवानगी वो महसूस कर रही थी, लेकिन क्यों कर रही थी और क्यों चाहते हुए भी छुटकारा नहीं पा रही थी? क्यों? हज़ारों क्यों जवाब तलब थे।
और फ़िलहाल किसी क्यों का कोई जवाब वो ख़ुद को ना दे पा रही थी, ना इसे कोई जवाब मिल रहा था। छुट्टी का वक्त उसने बहुत बेचैनी में गुजारा। घर वापसी के सफ़र में इसे उमर से मुलाकात भी याद आई, जब उसने अली की तरफ से एक लफाफा दिया था जिसे इसने भी अभी तक खोल के ना देखा था, पर अब याद आने के बाद वो फ़ौरन उसे खोल कर देखने की ख्वाहिशमंद हुई। कुछ फितरी तजस्सुस भी जागा। उसने क्यों भेजा होगा, उसमें क्या लिखा होगा? वो खुद से मुखातिब थी। ऐसी क्या ख़ास बात थी जो वो कहे बिना ना रह सका। वो जल्दी से घर पहुंचना चाह रही थी। अंदर फैलती बेचैनी में इजाफा ही हुए जा रहा था। गाड़ी हवेली की दहलीज में दाखिल हुई तो वो फ़ौरन से पहले बाहर निकली और अंदर को लपकी। ज़हरा बेगम ने इसे उजलत में देख कर वजह पूछी तो उसने सर दर्द का बहाना बनाया। उन्होंने खाने का पूछा तो इनकार कर गई कि स्कूल में खा लिया था और उन्हें डिस्टर्ब ना करने का कहकर कमरे में चली आई और दरवाज़ा लॉक किया। पर्स दूर से ही सोफे पर फेंकते हुए अलमारी की तरफ बढ़ी, बैग खोला और बेड पर चली आई। बैठते ही जिप खोली और मतलाशी निगाहों के साथ तेज़ तेज़ हाथ चलाने लगी। हाथ में कागज़ आया, निकाला और देखा। इस पर तीनों दोस्तों के कॉन्टैक्ट नंबर्स लिखे थे। इसने इन्हें साइड पर किया और दोबारा से हाथ हरकत में लाई जब भी मतलूबा पैकेट हाथ लगा तो पैकेट उठाते ही इसने उसको फ़ौरन से खोला तो सबसे पहले लॉकेट उसकी गोद में गिरा था। वही लॉकेट जो अली ने ख़ास उसके लिए बनवाया था, जिस पर बड़ी मोहब्बत से उसने MA लिखवाया था, जिसे बना कर गोया उसने सारी उम्र के लिए मुस्तबशरा को अपने नाम कर लिया था। वही लॉकेट जिसे मुस्तबशरा ने बड़ी बेदर्दी से उसे वापस लौटा कर जाने अनजाने में उसकी सांसों को रोकने की कोशिश की थी, जिसे वापस लेते हुए अली आयान को अपना दिल बैठता महसूस हुआ था। मुस्तबशरा ने लॉकेट हाथ में लिया और तयशुदा कागज़ खोल कर पढ़ने लगी। मैं नहीं जानता कि इतना सब कुछ हो जाने के बावजूद भी मुझे तुम्हें ये सब लिखना चाहिए भी कि नहीं। अगर ना लिखता तो अपना दर्द बर्दाश्त नहीं कर सकूँगा, और अगर लिख डाला तो डर है कभी न कभी तुमसे भी बर्दाश्त करना मुश्किल ना हो। तुम्हारी सोच क्या थी? तुमने मेरे साथ फरेब क्यों किया? तुम्हें मेरी मोहब्बत क्यों अपने हक में कायल न कर सकी? मैं इन सब के बारे में कुछ नहीं कहूँगा कि अब सब कहना बेकार है, मगर तुम ही बताओ मुस्तबशरा, क्या मैं अपने दिल का क्या करूं जिसमें तुम बसी हो, और पता नहीं क्यों मेरा दिल चाहता है कि तुम्हारा सारा गुरूर टूटे, इसलिए नहीं कि तुम्हारे किए की सज़ा मिले, बल्कि इसलिए कि तुम मुझे सोचो, मुझे याद करो।
इसे दुआ कहूँ कि बद्दुआ? मैं चाहूँगा कि तुम सारी उम्र मेरे मुतल्लिक सोचो, तुम्हें अपने अमल की संगीनी का अंदाज़ा हो। एक मर्तबा, सिर्फ एक मर्तबा तुम पछताओ ज़रूर, मेरी सच्चाई को सच्चाई जानो और मेरे दिए धोखे के नाहक होने को तस्लीम करो। तुम्हारे वाज़ेह जवाब के बाद मेरी क्या कैफियत है या आगे क्या होगी, ये तो मैंने किस्मत पर छोड़ दिया है। अब मेरे कदम पीछे हट जाएंगे या इस नहज पर पहुंच जाएंगे कि कभी वापस आ ही ना सकें, ना वापसी का सोच सकें। तुमने कहा था कि तुम माजी को भूल कर मुस्तकबिल की सोच के साथ हाल में जीने की आदी हो, तो मैं चाहूँगा Mustabshara Jamal कि मुझसे जुड़ा माजी तुम कभी न भूलो। अपने मुस्तकबिल में मुझे सोचो और अपने हाल में मुझे महसूस करो। ये तुम्हारे लिए मेरी बद्दुआ है, बल्कि मेरे ख़ुद के लिए दुआ है। मैं तुम्हारी रूह तक रसाई चाहता हूँ। ये लॉकेट फिर से तुम्हें दे रहा हूँ, तुम्हारा कहा गलत करने के लिए। तुमने कहा था कि तुम इस जन्म में कभी मुझसे मोहब्बत नहीं कर सकती। मैं इस लॉकेट को फेंक दूँ? नहीं मुस्तबशरा, तुम्हारा ये मान ज़रूर टूटेगा। ये लॉकेट तुम्हें मजबूर करेगा कि तुम खुद एतराफ़ करोगी कि तुम मुझसे मोहब्बत करती हो। मेरे बेरया जज्बात ये लॉकेट गवाह होंगे कि मुस्तबशरा सिर्फ अली की है। तुम मानो ना मानो, तुम्हें एक दिन मानना पड़ेगा। मेरी मोहब्बत में अपनी शिकस्त को तस्लीम करना पड़ेगा। ज़िंदगी में हम कभी दोबारा मिले ना मिले, मान लो हम याद तुम्हें आएंगे। फ़कत तुम्हारा अली आयान हसन गेलानी। मुस्तबशरा ने एक तसलसुल में सारा ख़त पढ़ा तो दिमाग की रगें तनी हुई महसूस हुई। उसका अज़ली गुस्सा लम्हों में उरूज को पहुंचा था। एक मर्तबा फिर उसे अली की ज़ात से चिढ़ हुई। उसका ख़त बहुत घटिया था। What rubbish! दांत चबा कर चिल्लाते हुए अगले सेकंड के हज़ारवें हिस्से में उसने हाथ में पकड़े कागज़ के पुर्जे करके दूर फेंके और उंगलियों में लटकते लॉकेट को शिद्दत से दीवार पर मारा था और ख़ुद आंखें मीच कर गुस्सा ज़ब्त करने की कोशिश करने लगी। नेक्स्ट सीन। शादी तक का अरसा बहुत जल्दी से गुजरा। महरोश बहुत मुतमईन थी। तमाम कज़न्स की छेड़ छाड़ से लुत्फ़ अंदोज़ होती उसके उन सब के बीच बैठी थी। कुछ देर पहले मुअत्तर और अदन से फ़ोन पर उसने बात की थी। दोनों बहुत खुश थीं। मुअत्तर तो शायान के साथ घूमने फिरने के बाद ख़ानदानी दावतों में मसरूफ़ ना आने पर माज़रत ख्वाह थी, जबकि अदन की 3 दिन बाद शादी थी, सो ना आने की ठोस वजह पर माज़रत की।
और इसे अच्छी खुशगवार अज़दवाजी ज़िंदगी की ढेरों दुआएं दी। मुस्तबशरा तीनों में से किसी से भी अभी तक राब्ते में ना थी। माही को उसकी कमी का शिद्दत से एहसास हो रहा था। शाहिदा पुप्पो और आयज़ा कुलसूम बेगम के यहाँ थीं, जबकि रेहाना खाला, अंदलीब, रोहा, शिज़ा, महविश, सबीन सईद अहमद के घर उनकी खुशी में शरीक थे। हफ्ते भर से घर में खूब हल्ला गुल्ला था। तमाम लड़कियां ढोलकी लिए महरोश को घेरे एक जगह जमा गाने गा रही थीं, तो कभी महरोश को मायनी खेज़ जुमलों से लाज दिलाने में मसरूफ़ थीं। महरोश मुराद से मुतल्लिक उन सब के शोख जुमलों पर मुस्कुराए जा रही थी। मुराद से उस दिन के बाद तो उसकी कोई बात नहीं हुई थी, मगर उसकी कही हर बात से वो हर पल महसूस कर रही थी। मेहंदी, मायों वगैरह की रस्म तमाम तर शोखियों, रंगीनियों और खुशियों भरे कहकहों के दरमियान गुजरी। हर एक अपनी मुकम्मल तैयारी में था। महरोश के लिए भी सबकी नज़रों में सताइश। खूबसूरत तो वो थी ही, मगर मुराद की मोहब्बत के हसीन एहसास ने और निखार बख्शा था। परीशे समेत सभी ने उसके साथ तस्वीरें बनवाई थीं। अगली सुबह बारात थी। हॉल की बुकिंग वगैरह पहले से करा ली गई थी। तमाम अफराद मौके की मुनासबत से तैयार शादी हॉल में पहुंच चुके थे। महरोश सबीन और अंदलीब के साथ पार्लर से आने वाली थी। मॉरिज उन्हें लेने गया था। मेहमान भी आ चुके थे। बातों और कहकहों की आवाज़ हॉल की खुशगवार फ़िज़ा में तसलसल से गूंज रही थी। कुलसूम पुप्पो की तरफ से अभी तक वहाँ कोई नहीं आया था। तकरीबन अगले 20 मिनट तक महरोश की आमद का शोर गूंजा। तमाम कज़न्स उसके इस्तकबाल को आगे बढ़े। डीप रेड कलर के लहंगे में शर्माती, आंखें झुकाए धीरे धीरे कदम उठाती महरोश हॉल के अंदर दाखिल हुई। सबीन और अंदलीब ने दोनों तरफ से उसका लहंगा संभाला हुआ था। जेवरात और मुकम्मल ब्राइडल मेकअप ने महरोश को पुरकशिश बनाने में कोई कसर रवा न रखी। देखने वाली हर आंख गोया मुजस्समा हुस्न के तलस्सुम का शिकार हुई थी। महरोश लग भी बहुत खूबसूरत रही थी, बिल्कुल हूर अप्सरा जैसी। You are looking so beautiful, Parishay ने आगे बढ़कर सताइशी अंदाज में बहन को सराहा। महरोश ने महज मुस्कुराने पर इक्तफ़ा किया। दूर खड़े वक्कार ने उसको मुस्कुराता देखकर उसकी आइंदा ज़िंदगी की खुशियों की दुआ फ़ौरन मांगी थी। सब कज़न्स ने मिलकर महरोश को स्टेज पर पहुंचाया। 15-20 मिनट बाद लड़के वालों की आमद हुई। हॉल में हलचल सी मची। मुराद समेत सबका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया था। हर आंख में खुशी की लहर थी, हर चेहरा मुस्कुरा रहा था। अदीना भी पूरे 3 साल बाद सब ख़ानदान वालों के बीच आज भाई की शादी के मौके पर आई थी, सो सभी की ख़ास तवज्जो का महवर बनी।
मामू जान कैसे हैं आप? जो अब सईद साहब के सीने से लगी उनका हाल पूछ रही थी। अलबत्ता वकार उसको एक नज़र देख कर सामने से हट गया था। अल्लाह का शुक्र है मेरी बेटी कैसी है? सईद साहब ने बड़े लाड से पूछा। भांजी की मोहब्बत से 3 साल महरूमी दूरी के बाद आज वो बेहद खुश हुए थे उसको सामने पाकर। बिल्कुल ठीक और बहुत खुश, वो खुशी से गुनगुनाई। अल्लाह तुम्हें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे। सईद अहमद ने फ़ौरन दिल से दुआ की। वो तशक्कुर और मोहब्बत से उन्हें देखती नफीसा से मिलने लगी। मोईद नज़र नहीं आ रहा, कहाँ है वो? नफीसा बेगम ने मिलने के बाद इसके शौहर के मुतल्लिक पूछा। मुमानी जान, मोईद तो काम के सिलसिले में एक हफ्ता हुआ कराची गए हुए हैं। शादी में शिरकत ना करने पर वो बहुत माजरत ख्वाह हैं। अम्मी और मुराद से अभी ही उन्होंने फ़ोन पर बात की है। अगर काम ज़रूरी ना होता तो वो फ़ौरन वापस चले आते। अदीना ने तफसील से उन्हें बताया। फिर बाकी सब लड़कियों से मिलने लगी। म्यूज़िक फुल वॉल्यूम पर गूंज रहा था। मिलने मिलाने के बाद मुराद मंसूर को स्टेज पर माही के साथ बिठाया गया। महरोश की झुकी आंखें ज़रा सा ऊपर उठकर अपना रुख बदल गई थीं, जबकि माँ मुराद ने बगौर इस परी पेकर को देखकर गहराई से मुस्कुराते हुए उसका हाथ हल्के से छुआ तो महरोश हल्के से लम्स को महसूस करती हाथ पीछे खींच गई थी। आज मेरे सब्र का इम्तिहान ख़त्म हो जाएगा। मैं बहुत खुश हूँ और मेरी ये खुशी तुम्हारे बगैर अधूरी है। मुराद ने पीछे होकर उसके कान में सरगोशी करते हुए मायनी खेजी से कहा। महरोश उसकी बात पर झींप सी गई थी। मूवी मेकर कब से कैमरा थामे इन यादगार खुशियों भरे लम्हात को महफूज कर रहा था। थोड़ी देर बाद फ़ोटो सेशन का दौर चला। ख़ानदान के हर छोटे बड़े बच्चों ने दुल्हा दुल्हन के साथ तस्वीरें बनाई। जब ही मूवी मौलवी साहब की आमद का ऐलान हुआ। मौलवी साहब इज़्ज़त व एहतराम से स्टेज पर लाए गए। वकार, अरीश, मुआरिज, रेहाना खाला के शौहर रिजवान महमूद गवाह थे। सो वो भी आगे को बढ़े। निकाह का फरीज़ा बखूबी से अदा हुआ तो मुबारकबाद का शोर हॉल में काफ़ी देर तक गर्दिश करता रहा। टाइम बड़ी तेज़ी से गुजर रहा था। मुराद के साथ रस्मों के बाद रुखसती का वक्त आया। महरोश को बारी बारी सबने गले लगाकर प्यार दिया। नफीसा बेगम की आंखों में आंसू की कितार थी। परीशे भी कदरे मलूल सी नज़र आ रही थी। वकार तो मिलने के बाद सामने से ही हट गया था और सईद साहब जहां इस शादी पर खुश थे, बेटी के फ़र्ज से सबकदोश होने से मुतमईन थे, वहीं बेटी की रुखसती पर उदास उसके अच्छे नसीब के लिए दुआ को थे। अलबत्ता कुलसूम बेगम ने उन्हें बेफिक्र होने को कहा था। आप और नफीसा भाभी बेफिक्र हो जाएं, महरोश को मैं बहू नहीं बेटी बनाकर अपने घर ले जा रही हूँ। उसका ख्याल रखना मेरी जिम्मेदारी और उसको खुश रखना आपकी मोहब्बतों का खराज है। बहन की बात पर वो मुतमईन हुए थे। फिर बिलाखिर महरोश को आंसुओं, खुशियों और दुआओं और कुरान पाक के साए तले मुराद मंसूर के संग रुखसत किया गया। दोनों की गाड़ी ज़िंदगी के नए सफ़र के लिए रवां दवां हो चुकी थी। कुलसूम फुप्पो और शाहिदा फुप्पो दूसरी गाड़ी में रवाना हुई, जबकि अदीना कुछ याद आने पर हॉल के अंदर वापस चली आई। बाकी सब अफराद भी वापसी की राह पकड़ रहे थे। अदीना मतलाशी नज़रों से इधर उधर देखती आगे बढ़ रही थी कि दूसरी जानिब से आते वक्कार से उसका टकराव हुआ। अदीना तुम? वक्कार अपनी जगह रुका। हाँ मैं। वो संजीदा हुई। कैसी हो? बहुत ख़ास नज़रों से उसे देखते हुए आम से लहजे में पूछा। मुझे कैसा होना चाहिए Waqar? I am sorry Adina, Waqar ने इर्द गिर्द देखते हुए माजरत ख्वाहाना अंदाज में कहा। Please Waqar. Sorry for what? जिस पर अदीना ने हैरत का शदीद मुजाहिरा किया। तुम जानती हो, वक्कार ने गोया अपनी तरफ से उसे बावर करवाया। हाँ, पर अब तो सब सेट हो चुका है। अदीना उसकी बात का मतलब समझती असबात में सर हिलाकर आहिस्तगी से बोली, क्या आगे भी सब ठीक रहेगा? रसान से पूछता वकार लम्हा लम्हा उसके इर्द गिर्द देख रहा था कि कोई उसे अदीना के साथ देख न ले। इंशाअल्लाह सब ठीक होगा, अदीना ने उसे यकीन दिलाना चाहा। मैं महरोश को सारी उम्र खुश देखना चाहता हूँ, उसे बहन का ख्याल था। मुराद उसे हमेशा खुश रखेगा। अदीना पुरवसूक बोली कि मुराद के मुंह से शादी और वो भी महरोश के साथ करने का सुनकर इसे बेहतर होने की उम्मीद नज़र आई थी। अदीना, एक बात पूछूं तुमसे? वकार ने बात बदली, लहजे में थोड़ी झिझक का अंसर यकदम नुमाया हुआ। अदीना ने उसकी तरफ देखा, उसकी निगाहों का रुख दूसरी तरफ था। हाँ पूछो। क्या तुम मुईद के साथ खुश हो? हिचकिचाहट की गिरा में बंधा सवाल वक्कार ने किस दिल के साथ पूछा था ये वही जानता था। अलबत्ता अदीना ने गैर मुतवक्का सवाल पर फ़ौरन से उसकी जानिब देखा। वक्कार का लहजा और सवाल उसे बहुत अजीब लगा था। ऑफ कोर्स वक्कार, मैं मोईद के साथ बहुत खुश हूँ और ये खुशी महज़ तुम्हारी वजह से है। तुम्हारा फ़ैसला मेरी ज़िंदगी बदल गया था, फिर मैं कैसे खुश नहीं रह सकती। मगर अगले ही लम्हे वो संभल कर संजीदा दो टोक कहती बिना उसे देखे सरअत से वहाँ वापस पलट गई। वकार ने उलझती नज़रों से उसे जाता देखकर उसके उलझते लहजे पर गौर किया। जाने अनजाने में अदीना की बात उसके दिल पर गहरा असर छोड़ गई थी। अदीना की बात का मतलब निकालता वो कर्ब से गुजर रहा था।
I am sorry Adina, मैं खुश हूँ कि मेरे फ़ैसले से तुम खुश हो, मगर मैं आज तक पछता रहा हूँ। फिर दिल ही दिल में कहता आगे बढ़ गया। अदीना आयसा और अंदलीब के साथ गाड़ी में बैठकर रवाना हुई। बाकी लड़कियां अभी सईद अहमद के घर ही थीं कि उनका सारा सामान वहीं था। कुलसूम फुप्पो ने अपनी अकलौती चहीती बहू का घर में मिसाली इस्तकबाल किया। अदीना, आयज़ा और अंदलीब भी रस्मों से पहले पहुंच चुकी थीं। मुख्तलिफ रस्मों के बाद माही को हिजला उरूसी में बिठाया गया। महरोश के लिए कमरा बहुत खूबसूरती से सजाया गया था। ताज़ा फूलों की सेज से उठती भीनी भीनी महक सांसों में उतरती इसे बहुत भली मालूम हो रही थी। उसकी कैफियत और आज के दिनों रात के ख़ास जज्बात कमरे की पुरसहर फ़िज़ा में शिद्दत इख्तियार करते लम्हा लम्हा महवे इंतज़ार थे। सबको रवाना करके अदीना ने उसका मेकअप सेट किया था। महरोश, बिलाशुबा तुम आज बहुत खूबसूरत लग रही हो। यकीनन मुराद तुम्हें इस रूप में देखकर अपनी किस्मत पर रश्क करेगा। जाने से पहले अदीना तौसीफ़ी अंदाज में बोली। महरोश ने उसकी बात पर महज नज़र उठाकर मुस्कुराते हुए उसे देखा। अब तुम घूंघट गिरा दो, मैं जाते ही मुराद को कमरे में भेजती हूँ, वो जाने कब से इंतज़ार कर रहा होगा। वो कहते हुए उसका घूंघट निकालने लगी। घूंघट की क्या ज़रूरत है, वैसे भी मुझे देख चुके हैं वो स्टेज पर। महरोश ने कदरे झीप कर उसे रोकना चाहा कि दोनों अजनबी ना थे। अरे पगली, ज़रूरत है, स्टेज पर देखने और घूंघट उठा कर देखने में बहुत फ़र्क होता है। अदीना मुस्कुराई। कैसा फ़र्क? उसने ना समझी ज़ाहिर की। ये तुम्हें थोड़ी देर में पता चल जाएगा और घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। इतनी मोहब्बत करने वाला हमसफ़र मिला है तुम्हें, इजी होकर बैठो भाभी जान। अदीना कहते हुए आखिर में शरारत से बोली और बाहर निकल गई। महरोश उसकी बात पर घूंघट सेट करके मुराद की आमद के इंतज़ार में बैठी थी। जहन और दिल हर लिहाज से मुतमईन थे। जज्बात कैफियत भी पुरसुकूनी की शॉल लपेटे आप ही आप गुनगुनाते हुए सरमस्ती में झूमे जा रहे थे। महबूब शौहर की संगत का ख्याल लम्हा लम्हा उसे मसरूर किए दे रहा था। ज़िंदगी की यह हसीन रात मुकम्मल तौर पर उसके हवास पर छाई जा रही थी। कुछ देर बाद इसे कदमों की चाप सुनाई देने लगी। वो संभल कर सिमट कर बैठी, कान आहट की तरफ मुतवज्जा हुए। मुराद मंसूर आहिस्तगी से दरवाज़ा खोल कर अंदर दाखिल हुआ तो पहली नज़र बेड पर बैठी महरोश पर गई।
अब आप ही आप मुस्कुराते वो दरवाज़ा लॉक करके आगे बढ़ा। कमरे की फ़िज़ा में ताज़ा फूलों की महक उसे सांसों के साथ शामिल होती अंदर उतरती महसूस हुई। अलबत्ता नज़रें हनूज़ महरोश पर लगी हुई थीं। आंखों में अजब सी चमक लिए वो आगे बढ़कर बेड के एक किनारे बैठा। अस्सलाम वालेकुम, और उसे सलाम पेश किया। वालेकुम सलाम, झुके सर को हल्की सी जंबिश देकर महरोश ने मध्यम आवाज़ में जवाब दिया। लहजे में फितरी झिझक गालिब थी। कैसी हो? मुराद ने नॉर्मल होकर पूछा। ठीक हूँ, आप कैसे हैं? उसने बताते हुए साथ ही पूछा। पहले की बातों से वो थोड़ी बहुत बेतकल्लुफ़ तो हो चुकी थी। मुराद मंसूर ने उसके सवाल पर पुरसोच अंदाज़ अपनाया, फिर किसी सोच के तहत आगे हाथ बढ़ाकर इसका घूंघट उलट दिया। महरोश ने पलकों की झालर उठाकर सरसरी उसे देखा तो शर्म से आंखें झुका गई। मुझे कैसा होना चाहिए महरोश सईद? जबकि अगले ही लम्हे मुराद मंसूर का सवाल नहायत दो टोक सपाट अंदाज में उसकी समातों से टकराया। वो सवाल के अंदाज पर कदरे हैरान हुई, मगर ज़ाहिर किए बिना खामोश रही। ये जाने बगैर कि आज मुराद मंसूर बोलने के मूड में था, जभी उसे खामोश पाकर नहायत तंजिया और इस्तफ़ामिया अंदाज में फिर से बोला, मुझे वक्कार सईद की बहन के साथ कैसा होना चाहिए? अब के लहजा बात पर जोर देते बोला था। गैर मुतवक्का तौर पर महरोश ने फ़ौरन से चौंक कर उसे देखा था। मुराद भी सवालिया नज़रों से उसकी आंखों में घूरे जा रहा था। सो मेरे प्यारे listeners, that was the end of episode 8 of the novel Is Dil Me Base Ho Tum. I hope you like it. अपनी कीमती राय से मुझे ज़रूर आगाह कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नेक तमन्नाओं के साथ अल्लाह हाफिज़।